नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो पर हम बात करेंगे पंवन बिरिज के बारे में जो की रामिस वरम है आप में से बहुत लोग वहागाई भी होंगे और साथ ही हम देखेंगे कि इस बिरिज की जो हाइट है वो इतनी कम क्यों है ज चलिए सरु करते हैं पंवन बिरिज जो की है रामिस वरम में जो की रामिस वरम से आपका पंवन आइलेंड को कनेट करता है जिसकी जो अप्रोक्सिमेटली दूरी है वो 2065 मिटर है याने की 2 किलोमिटर एक तरिके से ये जो पंवन बिरिज है ये ब्राड गेज अरे बना है सी लिंक बनने के बाद इसका इस्थान दूसरा हो गया यह जो ब्रिज है यह ब्रिटिश टाइम का ब्रिज है जो कि 1911 में इसका कस्ट्रक्शन का काम स्टार्ट हुआ और साथ ही 1914 में आम लोगों के लिए यह उपन हुआ इसमें ब्रॉड गेज रेल ट्रेक है और साथ ही आप पर वाटर का लेवल की स्टेडी होती है यानि कि फुल सप्लाई लेवल एफ एसल इसका मतलब यह होता है कि 100 साल का रिकॉर्ड देखा जाता है कि मैक्सिमुम वाटर कहा तक पहुचा तो उसी की हिसाब से आपका ब्रिज का डिजाइन होता है अगर कोई रेल ट्रेक गंगा लेकिन समुदर में मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि समुदर से अगर आप पानी निकालते भी है और समुदर में पानी जाता है तो भी समुदर का जो लेवल है वो नहीं बढ़ता केवल जो लहरे आती है उसके हिसाब से आपको डिजाइन करना पड़ेगा लेकिन समुद पांटे व्यू से काफी पैसों का लॉस होता तो एक तरह से वो सेफ है अगर थोरी बहुत लहरे भी अगर आए तो कोई नुकसान ना पहुंचे उसकी हाइट चार से पाच मीटर है तो इस वजह से यहाँ पर जो ब्रिज की हाइट है वो काफी कम रखी गई है और अगर माल ल करता है उस वजह से मैक्सिमम के साफ से डिजाइन करते है पर वहाँ पर जो रामिस्वरम में जो पॉंबन वीज है वहाँ पर जुरुवत नहीं है उसी तरीके से अगर आप देखेंगे कटक जाएंगे कटक महानदी है महानदी की जो जब महानदी से ट्रेन निकलती है तो इसकी हट काफी काम है क्योंकि वहाँ पर जो मैक्सिममम वाटर लेवल है या फिर समय लेजाए एसल है इतना अधिक नहीं जाता क्योंकि जो वह एंडिंग पॉइंट है समुदर पे मिलने वाला है वे बंगाल बंगाल की खाड़ी में महानदी मिलने वाली उस वजह से जो नदी भी है वो पूरी एक तरह से स्प्रैड हो गई है बड़े से 1.2 km के एरिया में इस प्रैड हो गई है फैल हो गया है इस वजह से जो पानी का इस्तर है उतना उपर नहीं आपाता इस वजह से जो ब्रीज का डिजाइन है वह आप कम हाइट पर भी कर सकते या होप दोस्